Hello guys, tasty home cook में आप सभी लोगों का स्वागत है। तो गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं स्वीट कॉर्न और पनीर की बहुत ही लाजवाब और चटपटी सब्जी। अगर आप मेरे तरीके से बनाते हो ना, बहुत ही टेस्टी बनेगी और सभी को बहुत पसंद आएगी। तो इस रेसिपी के लिए आप ले लीजिए यहाँ पर भुट्टा यानी स्वीट कॉर्न, इसे कुछ लोग मकई भी बोलते हैं। अभी मार्केट में काफ़ी मात्रा में भुट्टा अवेलेबल है, तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा और मेरे तरीके से बनाओगे ना, एकदम लाजवाब बनेगी। तो भुट्टे को हमें जो है दाना निकाल करके तैयार करना है, तो तोड़ करके भुट्टे को आप इस तरीके से दाना निकाल सकते हो। भुट्टा खरीदते समय ध्यान रखिएगा कि एकदम सॉफ्ट दाने वाला हमें भुट्टा लेना है। जब दाना इसका सॉफ्ट रहेगा ना तो सब्ज़ी इसकी बहुत ही स्वादिष्ट बनेगी। अगर आप भुट्टे के दाने को प्रेस करेंगे ना तो इस तरीके से जूस निकलना शुरू हो जाएगा, इतना सॉफ्ट होना चाहिए। तो सारी तैयारी हो चुकी है। चलिए अब ग्रेवी के लिए हम यहाँ पर टमाटर बॉईल कर लेते हैं। तो बस पानी एक कप रखिए और इसमें दो टमाटर को बड़े टुकड़े में डाल करके बॉईल कर लीजिए। तीन चार मिनट में टमाटर आपको बॉईल हो जाएगा। जैसे ही आप देखो कि छिलका उतारना शुरू हो चुका है, टमाटर को पानी से बाहर निकाल करके थोड़ी देर ठंडा करेंगे और ग्राइंड करके पेस्ट तैयार कर लेंगे। एक पैन मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है और इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच देसी घी। अगर आप देसी घी नहीं पसंद करते हैं तो आप यहाँ पर बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और जैसे ही घी हमारा गर्म हो जाता है इसमें हम स्वीट कॉर्न ऐड करेंगे और तीन चार मिनट तक मिक्स करते हुए हम स्वीट कॉर्न को यहाँ पर फ्राई कर लेते हैं, जिससे कि स्वीट कॉर्न का सारा जूस निकल जाएगा और स्वीट कॉर्न आपका हल्का सा पक जाएगा। फिर इसकी सब्ज़ी बनाएंगे, बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो स्वीट कॉर्न को हम बाहर निकाल करके रखेंगे और इसी पैन में हम थोड़ा सा घी फिर से ऐड करेंगे ताकि हम पनीर फ्राई कर सकें। तो पनीर इस रेसिपी में हम फ्राई करके यूज़ करेंगे, जिससे कि सब्ज़ी का स्वाद और भी ज़्यादा लाजवाब आएगा। तो पनीर को यहाँ पर मैंने ये मीडियम टुकड़े में चॉप किया है और इसे हमें फ्राई कर लेना है। तीन चार मिनट हमें पनीर को भी फ्राई करने में लगेगा। तो जैसे ही आप देखो कि लाइट ब्राउन कलर आ चुका है, क्रिस्पी दिखाई देने लगी है, पैन से बाहर हम निकाल करके पनीर को भी रख लेते हैं। तैयारी हमारी हो चुकी है। अब ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पर फिर से घी ऐड किया है। आज हम घी से ही ये पूरी सब्ज़ी बनाने वाले हैं। तो घी गर्म होने के बाद इसमें ऐड करेंगे लहसुन और अदरक। दोनों चीज़ को मैंने यहाँ पर कद्दूकस करके लिया है। अगर आपके पास पेस्ट अवेलेबल है तो पेस्ट यूज़ कर सकते हैं। साथ में दो तेज पत्ता ऐड करेंगे और मिक्स करते हुए इसे हम कुछ सेकंड तक पका लेंगे। जैसे ही आप देखो कि कलर हल्का सा चेंज हो चुका है, फिर इसमें हम ऐड करेंगे प्याज। तो प्याज को मैंने बारीक चॉप करके लिया है। प्याज को भी मिक्स करिए और इसे हमें तीन चार मिनट तक पकाने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे ही आप देखो कि प्याज का कलर चेंज हो गया है, लाइट ब्राउन कलर दिखाई देने लगी है हमारी प्याज। अब इसमें हम ऐड कर देते हैं एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। क्वांटिटी कम ज़्यादा किया जा सकता है, सब्जी जितना स्पाइसी बनाना चाह रहे हैं आप उस हिसाब से।
इसी के साथ इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। और साथ में ले लिया है मैंने यहाँ पर थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च, बिल्कुल ऑप्शनल है, सिर्फ कलर के लिए यूज़ किया है मैंने। इसी के साथ थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और मिक्स करेंगे। मसाले में पानी डाल देने से मसाला हमारा जलेगा नहीं और अच्छे से पक जाएगा।
फिर इसमें हम टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे।
मिक्स करते हुए चार पाँच मिनट तक हम पकाएंगे जब तक कि टमाटर का जूस निकल ना जाए। तो गैस का फ्लेम मीडियम रखिएगा और इसे हम मिक्स करते रहेंगे ताकि जले नहीं। जैसे ही आप देखो कि सारा टमाटर का जूस निकल चुका है, फिर इसमें हम ऐड करेंगे थोड़ा सा हरा धनिया बारीक चॉप करके। इसी के साथ सब्जी को क्रीमी फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है दूध की मलाई, यानी जो घर का दूध आता है ना उसी की मलाई मैंने लिया है और उसे फेंट करके हम यूज़ करेंगे। अगर आपके पास नहीं है तो कोई बात नहीं, आप मार्केट की क्रीम का यूज़ भी कर सकते हैं। दूध की मलाई ऐड करने से जो स्वाद आता है ना एकदम क्रीमी, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो इसे हमें तीन चार मिनट तक पकाने की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे ही आप देखो कि हल्का सा जो है ना घी निकालना शुरू हो चुका है, फिर इसमें हम ऐड कर देते हैं स्वीट कॉर्न। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी फ्राई की हुई पनीर और साथ में ले लिया है मैंने यहाँ पर एक चम्मच नमक। नमक की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना आपको ज़रूरत है उस हिसाब से। सभी चीज़ों को मिक्स करिए और गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम पे जब हम इसे पकाएंगे ना तो जो भी एक्स्ट्रा जूस है ग्रेवी में वो निकल जाएगा और सब्जी का स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। तो इसे मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड कर देते हैं मसाला। तो मैंने यहाँ पर ये आधा चम्मच लिया है पनीर मसाला। किसी भी कंपनी का आप पनीर मसाला यूज़ कर सकते हैं, मार्केट में कई तरह के अवेलेबल हैं। साथ में लिया है मैंने थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर, ये मेरा घर का मसाला बना हुआ है। सभी चीज़ों को मिक्स करिए और इसे हम कंटिन्यू मिक्स करते रहेंगे ताकि जले नहीं, क्योंकि फ्लेम हाई है। उसके बाद इसमें हम डालेंगे हाफ कप पानी। पानी को भी मिक्स कर दीजिए और जैसे ही आप देखो कि जो हमने कच्चा पानी यूज़ किया है ये पक गया है और काफ़ी हमारी यहाँ पर ग्रेवी गाढ़ी हो चुकी है, घी काफ़ी ऊपर ऊपर दिखने लगा है। फिर इसमें हम थोड़ा सा हरी प्याज बारीक चॉप करके ऐड करेंगे। एक बार फिर से मिक्स कर दीजिए और आपकी पनीर और स्वीट कॉर्न की ये सब्ज़ी बन करके तैयार हो चुकी है। खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट है, तो आप इसे बना करके ट्राई कर सकते हो। आप लोगों को ये recipe कैसी लगी मुझे comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। मेरे चैनल पे नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही recipe आप लोगों को मिलती रहे। मिलते हैं हम आप लोगों से एक नई recipe में। Bye guys.